Hello friends, LGR study ITI polytechnic एवं पारामेडिकल के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग प्रवेश परीक्षा के बेहतर तैयारी के लिए जीएस के मोस्ट इंपोर्टेंट थ्योरेटिकल क्वेश्चन का तैयारी करते हैं। और दोस्तों, आपको बता दें कि इस सीरीज में हम अधिक से अधिक वैसे क्वेश्चन को शामिल किए हैं जिस क्वेश्चन को पिछले एग्जामों में बार बार जो है पूछा गया है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो जो है आप लोगों के लिए होने वाला है। और जितने भी साथी L G R study app download नहीं किए हैं तो ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि इस ऐप पर आपको 10 प्रैक्टिस सेट का PDF, पिछले 10 साल में पूछे गए सभी क्वेश्चन का PDF और सभी सब्जेक्ट के vvi question का PDF आपको आंसर के साथ जो है वो मिल जाएगा। और ऑनलाइन टेस्ट आप सभी सब्जेक्ट का हमारे L G R study app पर आप लोग बिल्कुल फ्री में जो है दे पाएंगे, जहां पर टेस्ट के तुरंत बाद आपको पता चल जाएगा आपका रिजल्ट, आपने कितना क्वेश्चन सही किया, कितना क्वेश्चन गलत किया, आपका रैंक कितना आया है, किस क्वेश्चन का क्या सही आंसर होगा। तो ये सारा का सारा सुविधा आपको बिल्कुल फ्री में हमारे L G R study app पर मिल जाएगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो वहाँ से आप लोग जरूर डाउनलोड कर लीजिए। नहीं तो प्ले स्टोर पर L G R study app search करेंगे तो वहाँ से भी आप लोग जो है डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को, ध्यान से सीखने समझने की कोशिश करेंगे। फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि रोबोट क्या है। बिल्कुल सिंपल सी बातें हैं, रोबोट के बारे में आप जानते हैं। रोबोट आपको पता होना चाहिए कि मनुष्य से मिलता जुलता एक यंत्र है जो आदेशानुसार ये कार्य करता है, यानी कि जैसा हम आदेश देते हैं, जैसा कमांड देते हैं, वैसा वो क्या करता है, काम करता है। तो आपके लिए सी ऑप्शन बिल्कुल ही क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखेंगे आपके दो नंबर क्वेश्चन को, दो समांतर दर्पण के बीच प्रतिबिंब बनते हैं। मान लीजिए एक दर्पण आपने यहाँ रख दिया, एक दर्पण आपने यहाँ रख दिया और इस बीच में कोई वस्तु रख दिया, तो इस वस्तु का कितना प्रतिबिंब बनेगा। ठीक है, तो इस स्थिति में याद रखिएगा इस बस, इस वस्तु का जो है अनंत प्रतिबिंब बनेगा। कितना, अनंत, ठीक है ना, ये आप याद रख सकते हैं। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर आपके देखेंगे तीन नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि जब कोई जहाज है ना नदी से है ना नदी में से समुद्र में प्रवेश करता है तो क्या होता है। अगर कोई जहाज भाई साहब अगर नदी में चल रही थी और वो नदी नदी से कहाँ प्रवेश करती है सर, तो वो प्रवेश कर जाती है समुद्र में, तो ऊपर उठ जाता है। ऊपर उठने का मतलब क्या है कि मान लीजिए कि ये था सर नदी, ठीक है, ये नदी था और ये जहाज इस नदी में थी, तो जहाज का मान लीजिए कि तीन फीट, जहाज का तीन फीट पानी में डूबा हुआ था, ठीक है। और जब यही जहाज क्या होती है, समुद्र में जाती है, समुद्र है मान लीजिए ये क्या है, सी है, तो समुद्र में जाती है तो इस जहाज का क्या हो जाएगा सर, दो फीट ही क्या होगा, पानी में डूबेगा, यानी कि ऊपर उठ जाती है। ऐसा क्यों? ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जो समुद्र का पानी है उसका डेंसिटी यानी कि घनत्व ज़्यादा होता है, और जिसका घनत्व ज़्यादा होता है आप उसमें डूबते नहीं हैं, ठीक है, कम डूबते हैं, ये आप समझ सकते हैं बातों को, ठीक है। तो सीधी सी बात है कि जो नदी का पानी है उसका डेंसिटी कम होता है और समुद्र के पानी जो है उसका डेंसिटी ज़्यादा होता है, क्योंकि आपको पता है कि समुद्र में नमक घुला हुआ है, इसी कारण से वो ऊपर उठ जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आपके देखेंगे चार नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि पृथ्वी पर कोई गतिशील पिंड है ना विश्राम की अवस्था में निम्नलिखित कारण से आता है। अगर कोई बॉल आपने सर फेंका, ठीक है, तो वो क्या हो रही है, लुढ़कती जा रही है, लुढ़कती जा रही है, वो एक फिक्स दूरी तय करने के बाद क्या हो जाती है, रुक जाती है, यानी कि विराम की अवस्था में जो है आ जाती है। इसका कारण क्या है? तो इसका कारण है सर जी घर्षण बल। घर्षण बल के कारण कोई भी जो आपके वस्तु है वो विराम में आ जाती है, ठीक है ना। तो घर्षण बल आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे, पाँच नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि क्या कारण है कि है ना गेंद किसी ऊंचा ऊंचे स्थान पर अधिक उछलती है। गेंद से अगर आप सर ज़मीन पर खेलेंगे उसमें, और अगर आप गेंद से खेलने के लिए चले जाइए चालीस है ना मंजिल भवन पर, चालीस मंजिल भवन यानी कि बहुत ऊंचा हो गया, तो चालीस मंजिला भवन के छत पर जब आप खेलेंगे तो उसमें वहाँ पर देखेंगे जैसे गेंद बजा देंगे तो उसमें उछाल ज़्यादा आएगा, बहुत ही ज़्यादा ऊंचा तक वो क्या होगा, उछलेगा। इसका कारण क्या है? क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं तो गुरुत्वाकर्षण का जो प्रभाव है वो कमता जाता है। तो पाँच के लिए सी ऑप्शन होगा, क्योंकि ऊंचे स्थान पर गुरुत्वाकर्षण बल कम होती है, यही कारण है कि हमारा गेंद ऊपर तक ज़्यादा उठता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, छः नंबर क्वेश्चन को देखिए, पूछा जा रहा है कि मात्रा के साथ निम्नलिखित में कौन सा भौतिक गुण जो है प्रभावित नहीं होता। मात्रा मतलब सर, मात्रा मतलब आप सीधा कह सकते हैं कि जैसे दो के जी, चार के जी, ये क्या है, मात्रा है, यानी कि आप मात्रा को इंग्लिश के अंदर क्या कहेंगे हम लोग, क्वांटिटी, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि आपको आ, आपके पास जो है दिया गया है सर जी पाँच के जी रुई, तो अभी मात्रा कितना है, पाँच के जी है, और आपने इसको बढ़ा करके सर क्या कर दिया, सात के जी कर दिया, तो मात्रा क्या हो गया सर, बढ़ गया। तो मात्रा के साथ निम्नलिखित में कौन सा भौतिक गुण प्रभावित नहीं होता है? तो मात्रा से सर आयतन तो प्रभावित हो जाएगा, क्योंकि पाँच के जी से सात के जी कर दिया तो आयतन प्रभावित हो गया, आयतन मतलब वो ज़्यादा स्थान घेरेगी। द्रव्यमान भी सर प्रभावित हो गया, पाँच से सात किया तो द्रव्यमान तो ऐसे बढ़ गया, भार भी बढ़ जाएगा, लेकिन घनत्व नहीं बढ़ेगा, डेंसिटी में कोई भी परिवर्तन नहीं होगी। तो मात्रा के साथ निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक गुण प्रभावित नहीं होती है? तो घनत्व यानी कि डेंसिटी, यहाँ पर आप याद रखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ेंगे और आपको बता दें कि अगर आप मैथमेटिक्स का, फिजिक्स का या फिर आपके जितने भी सब्जेक्ट है उसका पूरा तैयारी करना चाहते हैं तो आप इस चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर के सारा का सारा तैयारी कर सकते हैं। हमने पूरा मैथमेटिक्स पढ़ा के रखा है, एक एक चैप्टर, ठीक है। और आपको पता होना कि जहाँ पर हमने 50 से भी ज़्यादा क्लास लिया है, ठीक है, एक दो क्लास नहीं, मैं वो व्यक्ति हूँ कि 50 से ज़्यादा क्लास पूरा सिस्टमेटिक रूप से आपके सभी चैप्टर का मैथमेटिक्स का लिया हूँ। फिजिक्स का आपका क्रैश कोर्स अभी जो है चल रहा है और भी बहुत सारे क्लासेज आप जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि मेरे चैनल के ऊपर एक भी फालतू वीडियो आपको नहीं मिलेगा, सारा का सारा आपके पढ़ाई से रिलेटेड ही है। तो आप देख सकते हैं जा करके अगर बेहतर से बेहतर तैयारी करना चाहते हैं तो, ठीक है ना। प्ले लिस्ट में जाइए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक जो है मिल जाएगा। सात नंबर क्वेश्चन है कि जब सूर्य की रोशनी किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है तो बताइए निम्नलिखित में है ना किस रंग का अपवर्तन सबसे अधिक होता है। सिंपल से क्वेश्चन ये पूछा गया है, इसीलिए हमने इसको शामिल किया है। तो सबसे अधिक अपवर्तन देखा जाए तो नीला रंग में आता है। किसमें आता है सर जी? नीला। इस चार ऑप्शन में से आपको बताना है, ठीक है ना। तो नीला होगा, इस चार ऑप्शन में कौन होगा? नीला, ठीक है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे आपके आठ नंबर क्वेश्चन को, मैक नंबर संबंधित है। मैक नंबर किससे संबंधित है? तो आठ के लिए जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, हवाई जहाज में गति से संबंधित होता है कौन? मैक नंबर, ठीक है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे आपके नौ नंबर क्वेश्चन, जब कोई मनुष्य रोशनी से अंधेरे कमरे में घुसता है तो उसे कुछ समय तक है ना कुछ नहीं दिखाई देता, बाद में उसे दिखाई देना प्रारंभ हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? अगर आप मान लीजिए कि आंगन में खड़े हैं, धूप चिलचिलाती धूप है आंगन में, और वहाँ से जस्ट आप क्या करते हैं अंदर रूम में घुस जाते हैं, जो अंधेरा मतलब जो जिसका खिड़की उड़की सब कुछ बंद है, तो आप जैसे ही क्या करते हैं धूप से जाते हैं अपने कमरा में, तो कुछ सेकंड तक पाँच दस सात सेकंड तक आपको कुछ नहीं दिखाई देगा आपके कमरे में, ठीक है। लेकिन फिर धीरे धीरे दिखाई देने लगता है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा क्यों होता है ये आपको क्या करना है, बताना है। तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा सर वो ए होगा, क्योंकि इस उसकी आँख की आइरिस जो है सुकर, सुकड़ती है। मतलब जब आप धूप में होते हैं यानी कि ज़्यादा लाइट में होते हैं तो आपके आँख का जो आइरिस है वो क्या होती है, छोटी हो जाती है। और आप जब अंधेरे में जाते हैं तो आपके आँख का जो आइरिस है धीरे धीरे फैलती है। तो देखिए जब हम ज़्यादा प्रकाश में होते हैं तो हमारी आइरिस छोटी हो जाती है ताकि जितना हमारे प्रकाश को, हमारे आँख को प्रकाश चाहिए उतना ही मिले। लेकिन यही जब हम क्या करते हैं अंधेरे में चले जाते हैं, अंधेरे वाले रूम में चला चले जाते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है कि देखने के लिए जितना प्रकाश हमें चाहिए उतना नहीं मिलता रहता है, क्योंकि हमारा आइरिस तो छोटा था जब हम धूप में थे तो, और फिर जाते हैं तो यहाँ पर आइरिस अपने साइज को बड़ा करता है, तो बड़ा करने में 10 से 15 सेकंड का टाइम लग जाता है, ठीक है। तो ए ऑप्शन यहाँ यानी कि आइरिस जो है सिकुड़ती है, यही कारण है आपका, ठीक है। दस नंबर क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है कि बिजली के हीटरों में नाइक्रोम धातु का जो है तत्व उपयोग में लाया जाता है, क्यों नाइक्रोम का उपयोग क्यों करते हैं, किसी दूसरी चीज़ों का उपयोग क्यों नहीं करते हैं? किसके अंदर सर बोला जा रहा है, तो हीटर के अंदर बोला जा रहा है, ठीक है। अगर सबसे ज़्यादा अगर देखा जाए कि गर्म कौन सा अगर विद्युत यंत्र होता है तो भाई साहब वो हीटर ही होता है, ठीक है। तो इसमें क्यों प्रयोग करते हैं, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि हीटर जो होते हैं, ठीक है, नाइक्रोम जो होता है, इसका प्रतिरोधक जो है, प्रतिरोधकता जो है अधिक होती है, पहला कारण। दूसरा, इसका गलनांक भी अधिक होता है भाई साहब, ये जल्दी गलता नहीं है। तीसरा क्या है, अधिक शक्तिशाली विद्युत धारा प्रवाहित की जा सकती है इसके द्वारा, ठीक है, इसीलिए तो ये डी ऑप्शन आपके बिल्कुल से हो जाएंगे। सभी कारण हैं जिसके कारण नाइक्रोम का निकेल एवं क्रोमियम को मिला करके भाई साहब नाइक्रोम नाम का मिश्र धातु बनाया जाता है, ये भी आप याद रख सकते हैं, निकोल निकेल एवं क्रोमियम, ठीक है। ग्यारह, निम्नलिखित में से कौन सी विद्युत है ना चुंबकीय तरंगों का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक है? किस रंग के विद्युत चुंबकीय तरंग का जो तरंग दैर्ध्य है वो आ, किस किरण का वो सबसे ज़्यादा होता है? तो आपको पता है अवरक्त किरणों का, किसका? अवरक्त किरण जो होते हैं उसका तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है, ये आप याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और आगे की चीज़ों को सर समझेंगे। यहाँ पर आपके बारह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि किस धातु का गलनांक सबसे अधिक है, तो बारह के लिए जो यहाँ पर आपका सही जो है आंसर हो जाएगा वो बी होगा, यानी कि टंगस्टन। सबसे गल आ, किस धातु का गलनांक सबसे अधिक है, तो टंगस्टन का। टंगस्टन का गलनांक सबसे अधिक है, इसका मतलब ये है कि टंगस्टन बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पर गलती है, थोड़ा मोटा टेम्परेचर से नहीं गलती है, ठीक है। तेरह, सबसे हल्की धातु कौन सी आ, होती है? तो सबसे हल्का धातु का नाम आपको बताना है, तो लिथियम जो है सबसे हल्का धातु जो है आ, होता है, ये आप याद रखेंगे। और आप लोग कमेंट के माध्यम से बताइए कि सबसे भारी धातु, सबसे भारी धातु कौन है। हमने तो लिथियम बता दिया हल्का का, और आप भारी धातु का बताइए सबसे भारी धातु कौन होता है। चौदह नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है कि ध्वनि की गति सर्वाधिक होती है। ध्वनि की गति आपको भाई साहब पता होना चाहिए कि ठोस में सबसे अधिक होता है, किसमें? ठोस में। तो सर यहाँ पर ठोस तो ऑप्शन है नहीं, तो जो वायु है, जल है, निर्वात है, तो स्टील आपके ठोस है, तो स्टील में हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, पंद्रह नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। पूछा जा रहा है कि जब किसी धातु को गर्म किया जाता है तो उसका घनत्व यानी कि डेंसिटी क्या हो जाता है सर जी? तो आपको पता होना चाहिए कि डेंसिटी कम हो जाती है, यानी कि घनत्व जो है वो घट जाती है, ठीक है। सोलह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि लाल रंग का गुलाब हरी रोशनी में कैसा दिखाई देगा? तो लाल रंग के गुलाब के फूल को हरा रोशनी में ले जाएंगे तो भाई साहब आपको पता होना चाहिए कि वो दिखेगा काला। कैसा दिखेगा? काला दिखेगा। ओके चलिए, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो भाई साहब लाइक कर दीजिए। इतना मेहनत आ, करते हैं तो बस ये हमें उम्मीद होता है कि आप लोग लाइक ज़रूर करेंगे, इससे एक मोटिवेशन मिलता है, बाकी कुछ भी नहीं, ठीक है ना। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन, सॉरी सत्रह नंबर, दूध की अशुद्धता किस यंत्र से नापी जाती है? तो आपको पता होना चाहिए कि दूध की अशुद्धता जो है वो लैक्टोमीटर से मापी जाती है। तो सी ऑप्शन आपके बिल्कुल सही हो जाएंगे। उन अठारह नंबर क्वेश्चन है कि डायनेमो का का डायनेमो होना चाहिए, डायनेमो का काम क्या है? तो डायनेमो का जो काम है वो आपको पता होना चाहिए कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलना है, यानी कि परिवर्तित करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आपके जो है उन्नीस नंबर क्वेश्चन, टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? तो टेलीविज़न का जो आविष्कार है वो जे एल वेयर्ड ने किया था। आप लोग ये बताएंगे कि टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? टेलीफोन का आविष्कार, टेलीविज़न का तो हमने बता दिया, आप टेलीफोन का कमेंट में आप लिखिए कि टेलीफोन का किसने किया था, ठीक है। बीस नंबर क्वेश्चन है कि हड्डियों और दांतों में जो रासायनिक पदार्थ विद्यमान रहता है उसे क्या कहते हैं? तो हड्डी और दांतों में आपको पता होना चाहिए कि कैल्शियम फॉस्फेट होते हैं। तो C is the right answer for this question, ठीक है। नेक्स्ट आपके बाई इक्कीस नंबर क्वेश्चन को देखेंगे कि लोहे के पाइप जिससे पानी की सप्लाई की जाती है उस पर जो है जस्ते यानी कि जिंक की परत जो है इसलिए चढ़ाई जाती है कि जंग न लगे। तो भाई साहब आपको बताना है कि इस परत चढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, किसी लोहा के ऊपर जिंक का परत चढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो सर जी सी होगा, इसको कहते हैं यशद लेपन। क्या कहते हैं? यशद लेपन कहते हैं। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे आपके बाईस नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि किस अम्ल का उपयोग निर्जलीकरण के रूप में किया जाता है, ठीक है। डिहाइड्रेटिंग एजेंट के रूप में किस आ, अम्ल का उपयोग किया जाता है, ये आपको क्या करना है, बताना है। तो बाईस के लिए जो यहाँ पर आपके सही आंसर हो जाएंगे वो आपके बी होंगे, याद रखेंगे सल्फ्यूरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल का करते हैं। नेक्स्ट तेईस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, पूछा जा रहा है कि विलय को विलयन से पृथक किया जा सकता है। तो विलय को आप विलयन से कैसे पृथक करेंगे? तो आपको मैं बताता हूँ। मान लीजिए कि ये कोई बीकर है, इसमें सर जी आपने पानी डाला हुआ है और इसमें आपने सर चीनी भी डाल दिया। क्या डाल दिया? चीनी। तो चीनी यहाँ पर कहलाएगा सर जी विलय, ठीक है।
और ये जो पूरा शरबत है ये कहलाता है विलयन, ठीक है। तो अगर आपको इस शरबत से चीनी को निकालना है, पृथक करना मतलब अलग करना, अगर चीनी को अलग करना है आपको तो कौन सा विधि आप अपना सकते हैं? तो एक ही विधि है सर जी आपके पास, वाष्पीकरण। इसको क्या कीजिए, गर्म कीजिए। क्या कीजिए, गर्म कीजिए। इसमें टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो पानी उड़ जाएगी, चीनी आपका बच जाएगा, तो बी ऑप्शन आपके सही हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौबीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी गैस वायुमंडल में नहीं होती है? वायुमंडल में कौन सी गैस नहीं है? तो आपको पता होना चाहिए कि क्लोरीन गैस जो है, क्लोरीन गैस जो है वो वायुमंडल में नहीं होती है। ये आप क्या करेंगे, याद रखेंगे। नेक्स्ट पच्चीस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि पोटेशियम क्लोरेट को गर्म करने पर क्या होता है? अगर पोटेशियम क्लोरेट को आप गर्म करेंगे तो भाई साहब क्या आपको मिलेगा? तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि ऑक्सीजन गैस निकलती है। क्या निकलती है? ऑक्सीजन गैस निकलती है, ठीक है। इस तरह से आज का वीडियो कंप्लीट हो गया। आज का क्लास कैसा लगा आपको कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए। और जितने भी साथी अगर अभी तक सेशन को लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिए, ठीक है। चैनल को जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए, आपके काम का ही चीज़ है। लगे कि नहीं इस पर मेरे कुछ काम का नहीं तो भाई साहब मत करना सब्सक्राइब, ठीक है। और दूसरी, अगर LGR study app अगर आप लोग डाउनलोड नहीं किए हैं तो ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए। इस पर आपको पिछले दस साल में पूछे गए सभी क्वेश्चन का PDF, दस प्रैक्टिस सेट का PDF, सभी सब्जेक्ट के vvi question का PDF आंसर के साथ मिल जाएगा। और ऑनलाइन टेस्ट भी आप बिल्कुल फ्री में हमारे मोबाइल ऐप पर दे पाएंगे, जहां पर टेस्ट देने के तुरंत बाद आपका रिजल्ट दिखा दिया जाएगा, कितना क्वेश्चन आपने सही किया, कितना क्वेश्चन आपने गलत किया, जितने बच्चों ने एग्जाम दिया उसमें रैंक आपका कितना है, कितने नंबर पर आप आए हैं, सारा का सारा तुरंत बता दिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग जरूर कीजिए। और टेलीग्राम चैनल भाई साहब जरूर ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। इस पर आपको सारा का सारा आपके एग्जाम से रिलेटेड सब कुछ जो आप आपसे रिलेटेड सारा नोटिफिकेशन हम यहाँ पर क्या करते हैं डाल दिया करते हैं। तो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए। मिलेंगे हम लोग अगले क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR study देखते रहिए।